जी आजि प्लस पहुच रहा हैं जी और मिस्टरा जी बेटे की पराही कैसी चल ली है अरे नमस्कार मास्टर जी आपके आशे रिवाद से अच्छे नमबरों से पास हूआ है पताजे क्या आपकी मिस्टरा जी इस्कूल के पास ही एक जमीन खरीदी है अच्छा मुबारख हो पर एक प्रोलम है मास्टर जी, क्या, एक डिलर से लोकल सरिया परचेज किया था, जिसमें सब का लेंथ अलग अलग है, कोई भी सरिया एक समान नहीं है, अब मेरा कॉंट्रेक्टर बोल है और सरिया लगेगा, बैसे बचत करने के चकर में तुम्हेरा डबल खर्चा हो रहा है मास्टर जी, गिना लेंथ और डायमेटर देखे बगेर, अगर सस्ता और आवम सरिया लगाएंगे, तो खर्चा दो जादा हो गाई ना क्या मतलाव? सरिया का वजन और डायमेटर अगर समानतर ना हो, तो कस्टमर को असुभीदा होती है मास्टर जी मैं देखाता हूँ अभी आपको ये देखिए मास्टर जी, इस लगडी, ये कहीं से भी समानतर नहीं है, कहीं से मोटी है, कहीं से पतली है जिसकी वज़े से होता क्या है, ये लगडी आसानी से तूट सकती है, ये देखिए, देखा आपने मास्टर जी? अच्छा, सरिया भी ऐसा कमजोर हो सकता है अब देखिए, देखिए मास्टर जी, अब इस लकड़ी को देखिए, ये लकड़ी है करेक्ट डायमेटर की, यानि कि ऊपर से लेके नीचे तक बराबर बिल्कुल टाटा टिसकोई के सरे की तरह, और देखिए, ये तने आसानी से टूटेगा भी नहीं, नहीं टूट रही मा आईए, अंदर चलते हैं, टाटा टिसकोई का सरिया थोड़ा नहींगा दिखता जरूर है, लेकिन होता नहीं है, इसका हर एक सरिया सही वियास और सही लंबाई का होता है, जिससे सरिया तो कम लगता है, और साथ ही साथ आपके पैसी की बचत भी होती है, वो भी लोंग टर यहांने टेंशन के छुट्टी, टाटा टिसकोउन के करेक्ट डायमिटर और करेक्ट लेंद के सरिये देखें और खरीदें, और घर बनवाईए, टेंशन फिरी हो जाईए, अब तो मेरा घर टाटा टिसकोउन से ही मजबूत बनेगा, जी